कि अच्छे हैवी कॉंपोनेंट स्पीकर्स डैंपिंग लाइट अपग्रेड ऑटो फोल्डेबल साइड मिरर सेरिंग कंट्रोल कुरूस कंट्रोल हर एक चीज हमने इस कार के अंदर किया है इस कार को स्चार्ट करेंगे इसकी हेडलाइट अपग्रेड से इस अच्छा कुछ चीजे जो पेस्टिक माली थी वो सर ने शौरूम से लगवा ली थी जैसे कि फ्रंट का क्रोम साइड की बीडिंग साइड के फुट रही तीन चार चीजें कंट्री से लगी थी एल्स सब चीजें हम लोग ने लगाई हुए हैडलेट हमने अपग्रेड की हुए है अजूम कि वन्स अगें वन ऑफ दे बेस्ट ऑप्शन्स या फिर कॉंबिनेशन कह सकता हूं मैं जो अवेलिबल होएगा आपकी गाड़ी के लिए अजूम आपकी दर भी ओ लगा सकते हो साइड प्रॉफाइल में अगर हम आ जाते हैं 17 इंच के डामेंट के टलॉय विल्स कार के अं रूफ रेज और लोवर विंडो गारनिश और हेंडल क्रोम का काम भी किया गया है तोड़ी सी क्रोम की आपको इंसर्ट करने थे कस्टमर को क्रोम का समान चाहिए था साइड फुट्रेश और साइड बीटिंग इस कार के अंदर अल्रेड़ी कंपनी से लगी थी rear profile of the car में आ जाए अगर हम इसके अंदर हमने पीछे rear में 360 degree camera जो लगाया है वो इसके OEM fitment पर ही लगाया हुआ है प्लस सर का एक subwoofer था जो हम लोगोंने एक add किया हुआ speakers हम लोगोंने चारो doors में audition company के लगाये हुए और चारो door के अंदर DD audio की damping हमने की हुई है auto foldable mirrors जो हमने इस car के अंदर लगाया है जिसका one touch switch आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है यह same panel में existing panel में cut करके लगाएगे जिसकी fit and finish आपको देखने के लिए मिलेगी प्लस यह one touch होता है Hyundai का original switch होता है आपका comfort level बढ़ सके इसलिए हमने इसके अंदर steering mounting controls cruise controls sun glass holders भी यह सब Hyundai का original आता यह भी हमने आड़ किया हुए inner silver handles भी हम लोग ने आड़ किया हुए है अगर आपका base model है इसके अंदर black color क्याते है यह भी आप एक add-on accessory है जो अपनी car के अंदर करा सकते हो अभी आ जाते हैं इसका सबसे बढ़िया पार्ट के तरफ इस car के अंदर music system हमने लगाया वो लगाया हुए proper exact 10.33 इंचिस का बड़े दिनों से हम लोग वेट भी गड़े थे कि हमारे को किसी reliable brand का मिल जाए जिसकी warranty भी होए और हम अपने customers को वह चीज दे सके तो भी अंदर आपको लेकर चलते हैं और आज साथ में आपको दिखाते हैं 360 डिगरी की calibration किसको बोलते हैं यह 360 डिगरी करने का कैसा आपकी गार में नजर आता है क्या उसका यूज है आपको लगाना चाहिए या नगी लगाना चाहिए सब आंसर आपको गाड़ी के अंदर मिलेगी तो सिस्टेम यहां पर जो हमने लगाया हुए वह लगाया हुए कर आपका यह stereo लग जाता है और आपको 9 इंच से बड़ी स्क्रीन मिल जाती है वो इसका यूजर इंटरफेस की बात करते हैं तो कुछ ऐसा यूजर इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलता है अर एपल कार प्ले एंड्रॉड आटो इसके अंदर आपको थ्रू जैड लि अब ही हम आयाते हैं इसके 360 पैनारॉमिक व्यू के ओपर के 360 पैनारॉमिक व्यू होता किया है और क्या ही आपको अपनी गाड़ी के अंदर लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए देखो जिस सेग्मेंट की कार क्रेटा में हम बैठे हुए है इसकी हाइट भी अच्छ वो कि मेरको एक drone view मिले drone view का मतलब आपकी गाड़ी खड़ी हुई है और चार कैमरे आपकी गाड़ी पर लगे हुई है जो आपको पूरा drone view देंगे like डिस half of the screen के उपर यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा half of the screen के उपर आपकी car का पूरा view आ जाएगा plus आदी screen के उपर वो वाला view आएगा जिस जो आपने select किया हूँ है यह हमारा drone view है अभी बार हमारे यहाँ पर देखोगे काटते हुए मेरे किसी गाड़ी पर टच तो नहीं हो जाएगी वह आपर जूम इन करके भी देख सकता हूँ जिसमें हमारे को अलग अलग मोड़ मिलते हैं देखने के लिए यह हमारा बिल्कुल जूम इन मोड है मतलब आपको देखो कि कितना कैलिब्रेटिट आपको देखने को मिल रहा है और यह सब कुछ पॉसिबल तब ही है जब आप इसको कैलिब्रेशन कराते हो अधरो इस बिना कैलिब्रेशन के यह चीज इंकम्प्लीट है यह हमारा यहां से आपको दिख जाएगा देखने के लिए यह हमारी जो भी साथ में गाड़ी गई है वह भी आपको प्रॉपर्ली इसमें नजर आई यह जाते हुए तो हमारी जो रिकमेंडेशन है वह हमेशा से 360 डिगरी कैमरे को रही है आप अपनी कार के अंदर एक अच्छी चीज चूज कर सको एक अच्छी चीज लगा सको और अगर आप गाड़ी यह वली का टॉप मॉडल खरीते हो करेटा का तो आपको 360 डिगरी कैमरा तो मिलेगा ही मिलेगा वह हमने इस कार के अंदर इंटेगरेट किया हुए जो steering controls है वह totally इसके अंदर हमने activate करके दिये आपको देखने के लिए मिलेगा 30 की speed के बाद cruise control भी आपको यह पे activated देखने के लिए मिलेगा यह आपकी comfort को बढ़ाने के लिए है mirrors based model में चाहिए ही चाहिए इवन अगर आप EX model गलती से purchase कर रहे हो उसके अंदर भी आपको EX में भी mirrors लगाने पड़ेंगे विकॉस उसका भी indicator आपको fender में देखने के लिए मिलता है अभी एक one touch switch से ही मैं इसको fold कर सकता हूँ मैं unfold कर सकता हूँ प्लस गाड़ी में से जब उतरूँगा लॉक करूँगा तब भी fold हो जाएंगे unfold हो जाएंगे सब कुछ हो जाएंगे यह सारी चीज़े जो हमने इसके अंदर लगाई हूए यह must add on accessories है आपको कैसी लगी होगी आप जरूर बताना और अच्छी लगी होगी तो लाइक जरूर करना हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है थैंकि सो मच तो यह सारी modification आपने इसके अंदर कराटा के अंदर देखी अभी एक छोटा सा message में आप तक देना चाहता हूँ बंदे confuse हो जाते हैं हमें कई बहरी बहुत सारे phone आते हैं कि मैं e-model लूँ या e-x model लूँ किसमे modification सही हो जाती है या e-model में लगाई हुई चीज़े वैसी है जो e-x में आती है या नहीं है तो एक छोटा सा answer में आपको देता हूँ इ-model या e-x model चूज करने के लिए आपको पोने दो लाक रुपे का फरक देना पड़ता है वाला एक सब उपर जाओगे पोने दो लाक लगेंगे आपको alloy wheels नहीं मिलेंगे handle chrome नहीं मिलेंगे side mirror foldables नहीं मिलेंगे roof rails नहीं मिलेंगी back में camera इसमें तो चलो 360 लगा दिया आपने back में camera नहीं मिलेगा इसमें seat cover नहीं लगे है वरनाब seat cover लगा सकती है alloy wheels नहीं लगे है आपको light upgrade करानी पड़ेगी उसको छोड़के आपको बाकी सब चीज़े गरानी बढ़ती है और अगर आपने वह पोने दो लाग रुप अपनी E model पर खर्च कर दी है न तो I bet you कि वह आपके S model से भी अच्छी बन सकती है because top model की हम बात करते नहीं है उसके इंदर पैनर on mix sunroof आ जाती है push button start आ जाता है rear wiper तो आप लगा सकते हो खेर बार से यह सब चीज़े तो आप हम कभी भी comparison top model से बताए नहीं दे हम E, E, X, S की बात कर रहे है क्या एक base model जो choose करने वाला है उसको E, X पर जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए तो सीधा सांसर यही है चले भी जाओगे पोने दो लाग फालतू भी खर्च कर लोगे बाहर आकर आ लगानी पढ़ेंगे चाहिए आज लगाओ चाहिए कल लगाओ विकादो मिसिंग है आपको E model चूज करना चाहिए और वो पैसा जो आपने E, X को दी है इसको दे दोगे तो ऐससे भी अच्छी बन जाएगी थैंकी सो मच